अलो फ्रेंस गुड मॉर्निंग मैं हूँ एम जैसे कि देख रहे हैं बहुत ही खुबसूरत फ्लावर अभी खिला हुआ है यह हमारे प्लुमेरिया का प्लांट है और प्लुमेरिया के प्लांट के उपर हमारे फ्लावरिंग्स खिले हुए है तो कुछ चीटिया यहां पे हमा प्लुमेरिया के उपर ग्रोथ कैसे लानी है और इसके उपर हम फ्लावरिंग्स कैसे ला सकते हैं वैसे यह प्लुमेरिया मुझे रेगुलर्ली फ्लावरिंग देता ही रहता है एक दूसरी फ्लावरिंग स्टिक भी मैं आपको दिखा देता हूँ यह रेखिए यहां पे फ पानी बहुत ही कम चाहिए तो बारिशों की सीजन में होता ऐसा है कि बारिशों का पानी बहुत ही ज्यादा जाता है प्लांट की सॉयल के अंदर जिसकी वज़े से वह ग्रोध बहुत ही अच्छी करेगा इसके जो लीव्स हैं लीव्स की कंडिशन बहुत ही अच्छी लेकिन आपका प्लांट तब फ्लावरिंग नहीं करेगा तो आपको बस एक चीज का ध्यान देना है कि आप अपने प्लुमेरिया को वाटरिंग देना बंद कर दीजिए पूरे मॉन्सून की सीजन में यानि कि फूल मॉनसून में हमें इसको पानी देने की जरूरत नहीं है जितना ज्यादा आप ये प्लांट को पानी दोगे उतना ही ज्यादा ये प्लांट ग्रोथ करेगा और ये आपको फ्लावरिंग नहीं देगा अब जैसे कि ये जो प्लूमेरिया का पौधा है अल्मोस्ट मैंने इसको 15-20 दिन हो गया मैंने ये प्लांट को वाटरिंग नहीं की ये 15-20 दिन में फ्रेंस थोड़ी हलकी सी बारिशों भी हो गई थी मेरे या और बारिशों का पानी इसके गंबले में भी गया था और जब इसकी मिट्टी फुली ड्राइ हो जाती थी फुली मतलब कम्प्लीटली ड्राइ हो जाती थी तब इसके अंदर अच्छी तरह फुल वाटरिंग कर लेता था लेकिन ये पंदरा दिन पहले की बात है पंदरा दिन पहले मैंने इसके अंदर फुल वाटरिंग की थी लेकिन ये जो पंदरा दिन के गैप में फ्रेंट्स मैंने इसके अंदर बिल्कुल भी वाटरिंग नहीं की है जो भी पानी गया है वो बारिशों का पानी गया है मतलब फ्रेंड्स हमें अपनी तरफ से कोई भी ज्यादा वाटरिंग नहीं करनी है जितनी वाटरिंग जाएगी वो बारिशों के पानी की जाएगी और ये जो प्लांट है फ्रेंड्स इसको ओपन में रखी है खास करकि ये बारिशों की सीजन में, अगर बारिशों की सीजन में ये प्लांट को अगर आप शेड में ले लेंगे, तो बाद में ये प्लांट अपनी ग्रोध भी स्टॉप कर सकता है, इसके जो लीव्स होंगे, इसके लीवस भी दीरे दीरे करके येलो होना स्टार्ट हो ज जैसे देखने को मिल जाएंगे या तो brown color के सपॉर्टस देखने को मिल जाएंगे यहास कर्किपी यह मौनसून की सीजन में मौनसून की सीजन में ये शारी निशानिया fungus की होती है येलो सपॉटस वय या तो brown सपॉटस हुए तो अगर आपकी जो plumeria के लिवस के उपर yellow या तो brown spots आपको देखने को मिल जाए तो आप उसके उपर कोई भी एक अच्छा वाला fungicide चीटिया वाले कीड़े या जैसे यह जो चीटिया वगेरे हैं आपके अपड़ करेंगे तो कोई भी आप इनसेक्टिसाइड स्प्रेय खने से आप के लिवस हैं वह ग्रीन रहेंगे खराब नहीं दीखेंगे और प्लांत के लाइफ भी ज्यादा रहेगी तो प्रांगिसाइ मैं तो बैविस्टीन फंगिसाइड यूज करता हूं तो आप साफ फंगिसाइड यूज कर सकते हैं और अधा चमश लेना है एक लीटर पानी में और अच्छी तरह मिक्स करके हम अपने प्लुमेरिया के उपर स्प्रे कर सकते हैं दूसरा फ्रेंज इंसेक्टी साइड में बहुत सारा इंसेक्टी साइड आएंगे अगर आप पेस्टी साइड की शौक पे जाएंगे और कोई भी अच्छा वाला इंसेक्टी साइड आप पर्चेस कर सकते हैं वहां से तो मैं तो जो यूज करता हूं फ्रेंज मैं रोग और करता हूं डूनों में से कोई भी हमें एक स्प्रे करना है या तो आप और फंगी साइट का स्प्रे इसलिए करना है ताकि आपका प्लांट हमेशा हेल्दी रहे और खुब सुरत फ्लावर्स यह आपको जेनरेट करके देता रहे अब बात आती है फर्टिलाइजेशन की के हमें इसके अंदर कौन से ऐसे फर्टिलाइजर डालने हैं जिसकी वज़े से यह प्लांट आपको ब्लूम्स देंगे तो सबसे पहले फ्रेंट एक चीज़ रूटिस कर लीजिए यह जो प्लूमेरिया है फ्रेंज नाइट्रोजीन बेच स्वर्टिलाइजर ज्यादा इनको पसंद होते हैं यानि कि जो भी fertilizer आप इसको provide करते हो उसके अंदर nitrogen की मातरा होनी जरूरी है अब जैसे कि अगर आप organic fertilizer इसके अंदर provide करते हो तो बाद में cowdeng liquid हुआ, vermicompost हुआ, ये सारे चीजों के अंदर nitrogen तो होता ही है जिसकी वज़े से ये plant को nitrogen तो मिल ही जाएगा लेकिन blooms plant के उपर blooms ये plant को जरूरी है phosphorus की तो friends DAP fertilizer ये plant के लिए बहुत ही अच्छा result देगा friends, अगर आप DAP fertilizer यूज करोगे ये plant के अंदर तो ये आपको 100% अच्छा result देगा और आपका plant 100% flowerings भी देगा, NPK भी use कर सकते हैं, जैसे कि NPK में आता है balance NPK 2020-20 वाला तो 1919-1919 वाला तो आप कोई भी NPK यूज कर सकते हैं, लेकिन friends, मैं आपको DAP इसलिए suggest करता हूँ, क्योंकि DAP के अंदर friends, nitrogen की मातरा 18 होती है, जो ये plant की requirement है, साथ में इसके अंदर phosphorus की मातरा बहुत ही ज्यादा होती है, यानि 46 जितना phosphorus रहता है, जिसकी वज़े से ये plant बहुत ही अच्छी bloom करेगा, NPK में इसको प्लूमेरिया का बहुत है, इसको नहीं रहती है, तो अगर आप इसको वर्मी कॉम्पोज या तो कावडंग लिक्विड वगेरे, आप इसको प्रोवाइड करोगे, तो उसके थ्रूई ये potassium अपने अंदर ले लेगा, यानि कि जो जो nominal मातरा में इसको potassium चाहिए, तो वो और्गानिक फर्टिलाइजर से इसको मिल जाएगी, ये प्लांट को ज्यादा जरूरत होती है, फॉस्फफरस बेज और नाइट्रोजिन बेज फर्टिलाइजर की, तो इसलिए, मैं आप सभी को डीएपी ही सजेस्ट करता हूँ ये प्लांट के लिए, डीएपी में लिए गन्दान कि ये इसक अधिया डालता हूँ जब इसकी क गीली नहों कि अभी जैसे को मौन्सुन की शीजन चल रही है, तो अभी हम ज्यादा लिक्विट फर्टिलाइजर याने की लिक्विट कावडंग डालता हूँ अब लिक्विट कावडंग फ्रेंस में तब ही ड अगर आप liquid fertilizer नहीं डाल सकते तब हम थोड़ा सा वर्मी कॉम्पोस यानि की आधी मुठी जितना वर्मी कॉम्पोस हम अपने प्लांट की स्वाल के अंदर डाल सकते हैं हर 15 दिन में एक बार या तो अगर आप liquid fertilizer regularly weekly weekly डालते हो तो बाद में महीने में एक बार इसके अंदर वर् कर लेनी है बाद में इसके अंदर next watering तभी करनी है जब इसकी soil पूरी completely dry हो जाए या तो जब इसकी soil wet हो जैसे की बारिशों का पानी गीरा हो और soil wet हो तो बाद में आप आप अधा चम्मच जितना DAP डाल दीजिए और soil की अच्छी तरह गुडाई कर लीजिए जिसकी इसके उपर flowerings लाने का है वह ओपन क्लाइमेट आप जितना open climate यह plant को दोगे उतने ही ज्यादा यह flowerings करेगा जितना आप इसको shade में रखोगे यह flowerings कम करेगा उल्टे इसके leaves yellow होना start हो जाएंगे तो इसलिए आप इसको open climate दीजिए ज्यादा pruning की भी इसको जरूरत नहीं ह यहां से देखिए मैंने प्लांट को कट किया था और यहां से new branch निकल गई और यह जो पौदा है यह आराम से आपको cutting से result दे देगा मैंने इसकी cuttings भी grow की है वह मैं अभी आपको दिखा देता हूं जैसे की देख रहे है इसकी cutting है जो मैंने grow की है मैं इसको open में ले लेता जब इसके leaves totally open हो जाएगे तब मैं इसकी full update वीडियो आपके साथ share जरूर करूंगा तो almost तयार ही है जब इसके सारे new leaves open हो जाएगे तो यह plant आराम से cutting से grow हो सकता है तो इसकी cuttings के लिए friends थोड़ी बहुत care करनी पड़ीगी तो मैं उसके लिए पूरी एक अलग वीडियो ब सिर्फ winters में आपको दिक्कतों का face करना पड़ेगा यानि कि winters में यह plant है अपने सारे leaves गिरा देगा और सिर्फ यह plant की डंडिया रह जाएगी यह तो अगर आपने इसको full sunlight दी हो winters में तो इसके उपर आपको थोड़े-थोड़े leaves लगते हुए दिख जाएंगे लेकिन ज winters इसकी season नहीं है इसकी season स्टार्ट होती है winters के बाद यानि कि January February के महिने से इसकी season स्टार्ट हो जाती है और तब से friends यह flowerings भी आपको देगा flowerings friends यह January से March मेने तक बहुत ही अच्छी flowerings आपको देगा लेकिन जैसे यह बहुत ही जब ज्यादा तेज गर्मिया स्टार्ट हो जाती है यह बहुत ही तेज यानि की 43-42 degrees temperature हो जाता है तो ऐसे में जब आप अपने यह plant को बाहर रखते है friends तब इसके उपर शायद flowerings कम आए लेकिन जैसे temperature थोड़ा सा low हो जाता है 40 के नीचे चला जाता है और थोड़ा सा humid climate create हो जाता है तो बाद में आपका यह जो plant है flowerings अपने आप देना start कर लेता है तो यह जो plant है अभी मेरे यह regularly flowering करता है तो मुझे कोई ज्यादा problem नहीं है बस DAB fertilizer आप इसके अंदर add करते रह तो यह है मेरी video friends plumy area को plant को flowering पे लाने के लिए फिर भी अगर आपको किसी भी type का confusion हो तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं मैं आपको reply दूँगा till then के लिए thank you friends